ओम शांति। ये सृष्टि एक सुंदर स्थान है, एक रंगमंच है, पर ये खेल कैसे चलता है? एक बहुत सुंदर खेल है प्रकृति, पुरुष और परम पुरुष की। एक इटर्नल ड्रामा है सोल, मैटर एंड गॉड की। तो ये जो तीनों आपस में किस प्रकार से सृष्टि को चलाते हैं, परमात्मा सर्वशक्तिवान और हम आत्माएं इस ड्रामा के रियल एक्टर्स, और प्रकृति माता जो कभी हमारे लिए स्टेज का काम करती है तो हमें सस्टेनेंस भी देती है। तो ये सारा कार्य कैसे चलता है, और उसमें सबसे वंडरफुल बात ये है कि ईश्वर का रोल क्या है, भगवान हमें कैसे मदद करते हैं, कैसे उनकी कृपा हम पे बरसती है। अगर एक पे कृपा बरसती है तो दूसरे पे क्यों नहीं बरसती है। जब हम उन्हें रिक्वेस्ट करते हैं तो वो हमारी मदद करते हैं कि पहले भी हमारी मदद करते हैं। ये सारा मैकेनिज़्म कैसे चलता है, बहुत वंडरफुल है। हम सभी जानते हैं, सभी अनुभवी भी हैं, जब कभी हम उस परमात्मा से किसी भी मदद की इच्छा करते हैं, लगभग सभी को वो भगवान मदद भी करते हैं। हम्म, सभी की यही अनुभूति है कि जब कभी भीड़ पड़ी, कोई परेशानी आई और हमने भगवान को याद किया, हमारा काम ठीक हो गया। फलाना व्यक्ति जब बिल्कुल सफोकेटेड हो गया, देखा और कुछ भी रास्ता नहीं है, तो उसने हाथ ऊपर कर दिए और भगवान ने उसके काम ठीक कर दिए। लेकिन ये सब कार्य कैसे होता है, भगवान कैसे हमारी मदद करते हैं? वास्तव में ये एक सुंदर मैकेनिज़्म है, क्योंकि ये आत्मा, परमात्मा और सृष्टि, प्रकृति, इसका ये जो खेल है, ये तीनों आपस में एक दूसरे की मदद के लिए ही हैं। पर हम आत्माएं बहुत ज़्यादा बॉडी कांटेक्ट में आते आते देह धारण किया, उसको त्याग किया, फिर कर्मों के हिसाब किताब में दूसरा देह धारण किया, फिर उसका त्याग किया। तो इन सब में हमारी जो स्मृति है, ओरिजिनल स्मृति, वो हम विस्मृत हो गए हैं। हमें कुछ बातें भूल गई है, हमें वो कॉन्शियसनेस नहीं है। स्मृति का ये मतलब नहीं है कि मुझे बात क्या बताई गई है, क्या नहीं बताई गई है। जैसे हमें ये तो पता है कि मैं आत्मा हूँ, लेकिन उसकी स्मृति नहीं रहती है। सारा दिन चलते फिरते उठते बैठते हम आत्माभिमानी स्थिति में नहीं रहते हैं। तो विस्मृति का मतलब ये नहीं है कि हमें वो याद नहीं है बात, लेकिन विस्मृति का अर्थ है कि वो कॉन्साइन, वो कॉन्शियसनेस हमारा नहीं रहता है, वो स्वरूप हम नहीं बन के रहते हैं। तो इस विस्मृति के कारण परमात्मा से जो मदद हमें मिलती है उसका सारा मैकेनिज्म आत्मा भूल गई है। तो भूलने के कारण उसे पता ही नहीं कि कैसे क्या मिलना है। लेकिन जब कभी ऐसी परिस्थिति आती है तो कहीं ना कहीं हम इन सब चीज़ों से ऊपर चले जाते हैं कि अब तो रक्षा चाहिए मुझे, अब सुरक्षा चाहिए, अब मुझे मदद चाहिए। तो उस समय हम सब कुछ भूल करके उस परमात्मा को याद करते हैं। थोड़ा सा उसमें हम सोच के देखें, जब हम परमात्मा को याद करते हैं तो उस समय कहीं बॉडी कॉन्शियसनेस नहीं रहता है। उस समय उससे थोड़ा सा हम ऊपर उठ के गए हुए होते हैं और परमात्मा से हमारी बातचीत हो रही होती है। उसमें शब्द भी नहीं होते, आवाज़ भी नहीं होता, लेकिन कहीं ना कहीं बातचीत हो रही होती है। एक कनेक्टिविटी जुड़ जाती है। वो कनेक्टिविटी हमारी हर विस्मृति से ऊपर की होती है। तब देखो, तब मदद की एक एनवायरनमेंट बन जाता है और हमें मदद मिलती है। इस मैकेनिज़्म को समझने के लिए हम एक छोटा सा वृत्तांत लेते हैं महाभारत का कि भगवान हमारी मदद कैसे करते हैं। जब हम अपनी पूरी मदद करने की कोशिश करते हैं उसकी स्मृति से कि वो पास में है, वो साथ में है, वो मेरी मदद करने वाले हैं, लेकिन बाकी की जो कोशिश है वो मैं कर लूँ, तो देखना उनकी जो मदद है वो हमें ऑटोमेटिकली मिल जाती है। तो ये वृत्तांत महाभारत काल की है। जब अर्जुन जा रहे होते हैं द्रौपदी स्वयंवर में और पता है कि क्या करना है, मछली की आंख में तीर चलाना है, वो भी नीचे पानी में देख करके। तो भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को ट्रेनिंग देने में लगे हुए हैं। अर्जुन जाना वहाँ पे, सबसे पहले मछली देखना, फिर उसकी आंखों को देखना, फिर उसकी आंखों में एकाग्र करना, अपना धनुष तैयार रखना, तीर इस प्रकार से करना, पानी को देखना, ऊपर देखना, नीचे देखना, सारी ट्रेनिंग दिए जा रहे हैं। तब अर्जुन पूछता है, एक्सक्यूज़ मी, अगर मैं ही सब कुछ करूँगा तो आप क्या करोगे?
मछली भी मैं ही देखूंगा, आंख भी मैं भी मैं ही देखूंगा, कंसंट्रेट भी मैं ही होऊंगा, तीर भी मैं चलाऊंगा, सब कुछ तो मैं करने वाला हूँ, फिर आप क्या करेंगे? तो भगवान श्री कृष्ण एक सुंदर सी बात कहते हैं, अर्जुन तुम वो करना जो तुम्हारे वश में है, तो मैं वो करूँगा जो तुम्हारे वश में नहीं है। अर्जुन पूछते हैं लेकिन इसमें ऐसा कौन सा काम है जो मेरे वश में नहीं है? तब भगवान कहते हैं पानी को स्थिर रखना अर्जुन, पानी को स्थिर रखना वो तुम्हारे वश में नहीं है। हम्म, तो अर्जुन ने रियलाइज़ किया, ठीक है, बिल्कुल ठीक, हमारी कैपेसिटी से ऊपर एक कैपेसिटी है, ऊपर का कुछ काम है जो हम नहीं कर सकते हैं, लेकिन वो भगवान कर सकते हैं। लेकिन भगवान उस कार्य को करते कैसे हैं? ये ये एक सुंदर, यहाँ पे भी एक सुंदर समझ की बात है कि जब हमारी चेतना एक ऊर्ध्व स्तर में जाती है, जिसको सीक्रेट लोग कहते हैं, लॉ ऑफ अट्रैक्शन जिसमें काम करता है, जब एक सफल होने की मनोवृत्ति से पूरी लगन के साथ हम कार्य करते हैं तो हमारा सबकॉन्शियस उसमें जागृत हो जाता है। वो सबकॉन्शियस एक एनवायरनमेंट क्रिएट करता है और उस एनवायरनमेंट में जो इम्पॉसिबल है उसको पॉसिबल करने के लिए वो जो जैसे सीक्रेट वालों ने कहा सोल ऑफ the universe, वो काम करने लग जाता है। अर्थात हम आत्मा इतनी शक्तिशाली हो जाती हैं उस समय कि हमारा प्रकृति पे भी एक कंट्रोल आता है, परिस्थिति पे एक कंट्रोल आता है और उस कंट्रोल के हिसाब से चीज़ें हमारी फेवर में होने लगती हैं। तो यहाँ हम ये देखते हैं भगवान का साथ माना, हमा, हमारी पूरी निष्ठा, हमारी पूरी इच्छा, हमारा सारा पूरा मनोवृत्ति जब एकाग्र होता है, निश्चिंत होता है कि वो सर्वशक्तिवान मुझे मदद करने वाले हैं, तो उनकी मदद पहुंच जाती है। उसका ये मैकेनिज़्म है और इस मैकेनिज़्म पे हमें संपूर्ण निश्चय रखना होगा कि वो ईश्वर जो मेरे पिता हैं, माता प्रकृति जो मेरी माँ है, वो हमेशा मुझ आत्मा के कल्याण के लिए, मुझ आत्मा की मदद के लिए हमेशा है। तो देखना इम्पॉसिबल कार्य पॉसिबल हो जाएगा। तो हम सभी हमेशा ये ये सोच के रखें कि वो सर्वशक्तिवान सदा मेरे साथ हैं, क्योंकि ये ड्रामा ही इस प्रकार से बना हुआ है।
वो ईश्वर मेरा इटर्नल फादर है, फादर ही नहीं मदर भी है, पेरेंट, हाँ, जो भी आप कहें, उसमें माँ जितना प्यार, गहरा प्यार और पिता जितना केयर, सब कुछ उसमें भरा हुआ है। तो वो हमेशा हमेशा हम बच्चों की मदद के लिए बांधे हुए हैं, मदद करना चाहते हैं। बस जब हमारी बुद्धि की लाइन क्लियर होती है, उनसे हम कनेक्टेड होते हैं, तो वो हमारी मदद करने लग जाते हैं। लेकिन जब हमारी बुद्धि उलझ जाती है, डाउट्स में आ जाते हैं, हम कहीं ना कहीं फंस जाते हैं, तो हमें परमात्मा की मदद नहीं मिल पाती है। तो इसलिए आज से, हाँ, जो brahmakumaris में हम राजयोग सिखलाते हैं, जो भी brahmakumaris का ज्ञान है, उसमें सबसे बड़ी बात यही है कि निश्चय बुद्धि विजयंती, संशय बुद्धि विनशंति। अगर हम परमात्मा पे निश्चय रखते हैं, अपने आप पे निश्चय रखते हैं, इस वर्ल्ड ड्रामा पे, माता प्रकृति पे, वर्ल्ड ड्रामा पे हम निश्चय रखते हैं, तो हमारी विजय सुनिश्चित है, ज़रूर विजय हुई पड़ी है। हम्म, तो इसलिए हर बात में निश्चिंत होकर के हम अपने कर्म क्षेत्र पे आगे बढ़ें। जीवन में परिस्थितियों का आना लाजमी है, और शायद ये भी है कि जो बहुत अच्छा एक्टर होता है, डायरेक्टर उसे सबसे टफ, मुश्किल सिचुएशंस देते हैं, मुश्किल एक्टिंग देते हैं उसे करने के लिए। लेकिन एक अच्छा एक्टर हर परिस्थिति में हर चीज़ को अपना, अपने काबिलियत के हिसाब से बहुत सुंदर रीति से रिप्रेजेंट करता है। ठीक उसी प्रकार जीवन में अगर कठिनाइयाँ आती हैं तो उन कठिनाइयों में हमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। हम कई बार एकदम कंफ्यूज हो जाते हैं और उस कंफ्यूजन में क्या होता है, हमारा मन रूपी जो सरोवर है वो गंदला हो जाता है, उसकी पान, उसका पानी जो है वो गंदला हो जाता है, तो हम चीज़ों को स्पष्ट नहीं देख पाते हैं। लेकिन करना क्या चाहिए जब परिस्थितियाँ ऐसी हो, विकट हो और हमें लगे कि मेरी कैपेसिटी से ऊपर है, उस समय हम अपने मन को एकाग्र करें, शांत करें और शांत करें, इतना शांत कि सारी सारी गंदलाहट नीचे दब जाए और मन स्वच्छ पवित्र हो जाए, एकदम निर्मल हो जाए, तो देखना उसका सॉल्यूशन निकल आता है। और यहाँ तक कि जो मेरे हाथ में नहीं है वो सॉल्यूशन भी निकल आता है। उसके लिए भी आपको एक कहानी सुनाती हूँ, आप सबने सुना भी होगा, लेकिन फिर भी हम उसको इस टॉपिक के हिसाब से उसे समझने की कोशिश करते हैं। देखिए कहानी इस प्रकार से। एक बार जंगल में आग लग गई, बड़ी भयानक आग। लेकिन उस समय हिरनी को बच्चा देना था।
बेचारी क्या करे, कहाँ बच्चे को जन्म दे, तो इसलिए जंगल से बाहर निकल आई। देखा नदी का किनारा है, बहुत सुंदर जगह है, और उसने सोचा यहाँ मैं बच्चे को जन्म देती हूँ। लेकिन जैसे ही वो उस नदी किनारे बच्चे को जन्म देने के लिए बात सोच रही थी, तो उसने झाड़ियों में कुछ सुरसुराहट देखी। देखा एक शिकारी निशाना बनाया हुआ है, वो उसे मारना चाहता है। तो शेरनी हिरनी ने सोचा मैं दूसरी तरफ भागूं। जब वो दूसरी तरफ भागने लगती है तो देखती है कि वहाँ एक शेर खड़ा है जो उसे खा जाना चाहता है। अब बेचारी हिरनी क्या करे, एक तरफ जंगल की आग, दूसरी तरफ तेज बहता हुआ पानी, आग में भी नहीं जा सकती है, पानी में भी नहीं कूद सकती है। तीसरी तरफ वो खूंखार शिकारी जो उसे मारना चाहता है, बंदूक लगाए बैठा है। चौथे तरफ शेर, जाए तो जाए कहाँ। लेकिन वो अपने बच्चे को जन्म देना चाहती है। तो उस समय उसने ऊपर अपनी आंखें की, उस परमात्मा को स्मरण किया कि हे प्रभु, अब मेरा कोई नहीं है, मेरे बचने का कोई रास्ता मुझे दूर दूर तक नहीं दिखाई दे रहा है। इस नन्ही सी जान को मुझे धरती पे लेके आना है, आप मेरी मदद करिए। हिरनी ने सब कुछ छोड़ करके उस भगवान को याद करना शुरू किया कि अब मेरी मदद करें। अब आप बताइए भगवान ने उसकी कैसे मदद की होगी, कैसे मदद कर सकते हैं? चारों तरफ से कहीं ना कहीं उसके ऊपर आक्रमण हो रहा है, चारों तरफ से वो घिरी हुई है, कहीं सिक्योरिटी नहीं है। भगवान उसकी कैसी मदद कर सकते हैं? मैं बताती हूँ। जैसे ही जंगल की वो जो आग की चिंगारी थी, जैसे ही उसने भगवान को याद किया, जंगल के आग की एक बड़ी सी चिंगारी आकर के शिकारी के हाथ पे गिरा। शिकारी इम्बैलेंस्ड हो गया और बंदूक चल गई। बस थोड़ा सा निशाना चुक गया, बंदूक जा कर के शेर के ऊपर बजा। शेर वहीं ढेर हो गया और आग में शिकारी भी अर्ध जला घायल हो गया, वो भी भागने लगा। हिरनी ने परमात्मा को शुक्र अदा किया और वहाँ उस नन्हे बच्चे बच्चे को जन्म दिया। भाइयों और बहनों, कितनी भी मुश्किलात जीवन में आए, कभी घबराइए मत। उस परमेश्वर को स्मरण कीजिए, उनको याद कीजिए। देखना हर परिस्थिति कितनी भी मुश्किल हो वो आसान हो जाएगी और हम जीवन में मुस्कुराते रहेंगे। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। खूब खुश रहें। जीवन और परिस्थितियां विकट हैं अभी, लेकिन ये विकट लंबे समय तक नहीं चलेगा। फिर देखना इस दुनिया में खुशियां किलकारियां लेंगी। ओम शांति, ओम शांति।